हाई फ्रेंड्स वेलकम हमारे जियस इंडिया यूटूब चैनल पर यह हमारा टेस्ट नमबर 236 है और आज का टॉपिक है कम्मुनिटी हेल्थ नर्सिंग यह एर बेस्ट कोशन लिए हैं जो कम्मुनिटी हेल्थ नर्सिंग में अकसर पूछ जाते हैं जो ज्यादा कोशन पू के लिए बेसी नर्सिंग पोस्ट बेसी नर्सिंग इंट्रेस एक्जाम्स के लिए एस एस आईसी नर्सिंग एक्जाम्स के लिए यूपी सीचो एमपी सीचो यूपी पी सीचो नर्सिंग एक्जाम्स के लिए राजिस्तान सीचो पीडियाई नर्सिंग एमस नर्सिंग उत जरूर बताएं भारत में नेशनल कंट्रूल मलेरिया प्रोग्राम शुरू हुआ था आपको बताना है कब शुरू हुआ था दिये गए आफसन में से राइट आंसर आपको सिलेट करना है क्या होगा इसका राइट आंसर इसका राइट आंसर होगा आफसन डी क्या होगा आफस 53 में की गई थी चलते हैं नेक्ट कोशन पर यह है आपकी स्कीन पर इसी से मिलता जूलता कोशन नमर आपकी स्कीन पर है दूसरा रास्टिय मलेरिया उनमूलन कारिकरम सुरू हुआ था नेशनल मलेरिया एराडिकेशन प्रोग्राम आप अगर हिंदी मिने समझ पा रहे हो तो इसमें यह वर्ड दौकेंगे एराडिकेशन प्रोग्राम सेम आपको इस तरह मिलेगा अक्जाम्स में नेशनल मलेरिया एराडिकेशन प्रोग्राम इस्टार्ट इण इंडिया आपको बताना है क्या होगा रैट आंसर इसका आप सर्ण 20 का रैट आंसर होगाunn 1958 1958 इस द 1958, नेक्स्ट है, कोशन आपकी स्कीन पर, कोशन नमबर 3, कोशन नमबर आप सरी पढ़ें, फिर आमसर बताएं, भारत में राश्टी है, ग्रामीर स्वास्त मिशन की सुरुवात कब की गए थी, क्या होगा राइट आमसर इसका, कमेंट करें, मोशली मोशली कोशन नमबर के रिविजन के लिए भी रखे गए हैं, राश्टी ग्रामीर स्वास्त मिशन की सुरुवात, आफसर बीस का राइट आमसर है, 2005 में की गए थी, 2005, ओके, ये इसका राइट आमसर है, राश्टी ग्रा फिर आंसर बताएं क्या होगा राइट आंसर इसका जननी सुरच्छा योजना की सुरुवात कब की गए थी फिर इनवाच जननी सुरच्छा योजना ये वर्ड इतना ध्यान रखेंगे जननी सुरच्छा योजना कब सुरू किया गया था इसका जो राइट आंसर होगा आफसर भी होगा क्या 2005 ठीक है 2005 is the राइट आंसर ये जननी सुरच्छा योजना की जो सुरुवात होई थी वो 2005 में हो भी थी अगर डेट पूछा जाएगा तो इसमें भी आप बताएंगे 12 अपरेल ठीक है कितना 12 अपरेल 2005 बताएंगे ठीक है डेट इसमें भी देहन रखेंगे 12 अपरेल NRHM ठीक है उपर जो बात कर रहा था NRHM National Ruler Health Mission और ये लिका है जन्नी सुरच्छा योजनाटिक है ये दूनों की डेट एक ही है क्या है तारीक मलब इनका जो year 2005 है और 12 अपरेल 2005 दूनों के लिए धियान रखेंगे नेक्स्ट एक कोशन आप देखेंगे यहां पर एक दो पॉइंट लिखेंगे हैं इन्हें समझ लेते पहले फिर बात करते हैं इसका मलब एम्स क्या है उद्देश क्या है अब्जेक्टिव क्या है टार्गेट क्या है इस बीग इंपिलिमेंटेड वीड़ अब्जेक्टिव उप देडिशिंग दा मैटरनल अंद नियू नेटल मॉर्टल्टी बाइ दी प्रमोटिंग दा इस्टिटिशनल डिलेवरी इमांग पूर प्रिगनेट वुमेन जो गरीब महिला है ठीक है उनको क्या करना इसका ये उद्देश है और किन महिलाओं के लिए गरीब महिलाओं के लिए तो ध्यान रखेंगे आप ये देनों पॉइंट जन्नी सुरच्छा योजना ये किसका कंपोनेंट है तो आप बताएंगे ये NRHM का कंपोनेंट है किसका घटक है जन्नी सुरच्छा योजना किसका घटक है वेन वाज़ दा जन्नी सिसु सुरच्छा प्रोग्राम लाजड, क्या है राइट आमसर इसका? इस question के आप option दुबारा देखे, फिर से answer बताएं, क्या होगा राइट आमसर इसका? जन्नी सिसू सुरच्छा कारकरम ठीक है उपर क्या था जन्नी सुरच्छा योजना था यहाँ पर जन्नी सिसू सुरच्छा कारकरम पूछा गया है इसका जो राइट आमसर होगा आफसर डी होगा 2011 2011 इसका राइट आमसर होगा ठीक है यह है जन्नी सिसू सुरच्छा कारकरम की शुरुवात 2011 में हुई थी 2011 में हुई थी यहाँ पर कुछ पॉइंट लिखे गया है इन्हें आप समझ लेते हैं क्या लिखा गया है यहाँ पर देश से थे entitled all pregnant women's delivery in a public health institution to the absolutely free and no expense delivery including the cigerian section ठीक है इसमें लाब क्या मिलेंगे क्या-क्या इसमें उद्देश रखे गए थे इसमें जन्नी सिसु सुरच्चा जो कारकरम था इसमें जो institutional delivery होती है उसको बढ़ावा देना इसका कार था और इसमें जो institutional delivery होगी वो फिरी होगी वो चाए cigerian section के माध्यम से ही क्यूं नहों ठीक है नारवल delivery हो जाएगी तब भी उसमें कोई खरचा नहीं मलब लगेगा अगर वो cigerian होती है भाई operation होती है ठीक है जन्नी सुरच्छा युजना कब थी, वो 2005 में स्टार्ट की गई थी, ये जन्नी सिसु सुरच्छा कारिक्राम है, सिसु लगाए बीच में ठीक है, तो ये 2011 ध्यार नखेंगे आप, ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर, कोशन नमर आपकी स्कीन पर 6, कोशन नमर आप 6 पढ़ें, फ आपसन ए होगा, क्या, आपसन ए, इस दर आइट आम सर, 1920, क्या ध्यान रखेंगे, 1920, ध्यान रखेंगे, इंडियान रेट क्राश सुसाइटी, बहुत पुछे जाता है, एक्जामस में ध्यान रखेंगे, आप ठीक है, इंडियान रेट क्राश सुसाइटी क्या होती, वो ज इसके मानता के बारे में इसे related कई तत्त होते हैं उनके बारे में और इसका जो headquarter और जो new daily किसहा है New daily में नई डिली में ठीक है तो ध्यान रखेंगे आप नई डिली में इसका मुख्याल है देली में ठीक है यह पॉइंट आप याद रखेंगे यहाँ पर देशकते हैं मुख्याल है नई दिली में इस दीद किसका इंडियन रेट क्राश सोसाइटी का नेक्स्ट है कोशन आपकी स्कीन पर कोशन नमर सेवें पढ़ें फिर आमसर बताएं पल्स पोल्यो टीका करण कारिकरम की सुरुवात कब की गई थी फिर इन वाज़दा पल्स पोल्यो वैक्सिनेशन प्रोग्राम इस्टार्टेट क्या ही राइट आमसर इसका कभिन करके बता सकते हैं जो भी राइट आमसर हो आपसर डीस का राइट आमसर है 1995 उनीस सो पंचान बे ठीक है पल्स पोल्यो टीका करण कारिकरम की जो सुरुवात हुई थी या पल्स पोल्यो एमुनाइजेशन यहां पर वैक्सिनेशन की जगे एमुनाइजेशन में इसन किया जाता ठीक है पॉइंट ध्यान रखना आपको पल्स पोल्यो टीका करण कारिकरम या पल्स पोल्यो एमुनाइजेशन प्रोग्राम यह उनीस सो पंचान बे में स्टार्ट किया गया था 1995 ओके चलती है नेश्ट पॉइंट पर नेश्ट कोशन पर यह आपकी स्कीन पर यह नुइन किया गया 20 सूतरी कारिकरम की सुरुवात कभ हुई थी वेंश्ट वाज्दा 20 पॉइंट प्रोग्राम इस्टार्टर्टर्टर्टर्टर्टर्टरु आफथन पर यह दिये गए आफशन मेंसे राइट आंसर माना जाएगा एक बात धान रखेंगे dign aos पहली बार बात करें तो 1975 में हुई थी ठीक है यह रिवाइज किया गया था 1982 में 1982 में आप यहां पर हम डिटेल्स में समझ लेंगे 20 सूतरी कारक्रम के बारे में कब कभी से रिवाइज किया गया ठीक है यह पॉइंट आप ध्यान रखेंगे एक्जांस में आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि कौन से कौन सा एयर है जिसमें जो 2020 प्रोग्राम है 20 पॉइंट प्रोग्राम है रिवाइज ने किया गया इसके चार एयर है यह द्यान रखेंगे देखिए पहली बार 1975 में से लांच किया गया था ठीक है यहाँ पर देश स 1982, 1986 and again in 2006 also known as the 20-point program ठीक है अब यह पॉइंट आप याद रखेंगे देखिए कब कब पहली बार 1975 में दोबारा 1982 में तीबारा तीसरी बार 1986 में चौती बार फिर से रिवाइज किया गया रिस्टेक्टर किया गया 2006 में ठीक है तो आफसन के कौर्डिंग आंसर यहाँ पर बता हुआ था 1975 में दूसरा कब हुआ था 1922 में तीसरा कब हुआ था 1986 में ठीक है और चौथा कब हुआ था 2006 में ठीक है यह पॉइंट ध्यान रखेंगे चारो इसलिए यह इंपोर्टिंट है आपके लिए ठीक है कौन से यह नहीं किया गया था यह आप इनके अलावा जो होगा आप बताएंगे कि हाँ इस ही अर्ण में नहीं किया गया था रिक है यह ध्यान रखेंगे 75, 82, 86 और 2006 ओके नेक्स्ट एक कोशन आपकी स्किन पर कोशन नंबर 9 कोशन नंबर आप 9 पढ़ें फिर आमसर बताएं रास्टिय मांसिक स्वास्त कारिकरम की सुरुआत हुई थी आ घ्र प्री में परर देख सकते हैं गवद्ज आएंट आपको दार बताएं जो भी रास्ट्व आपको लग रहा इसका जो राइट आमसर रहे कि आप संग्स नेक इसका राइट आमसर हो के यहां पर देख सकते हैं यह गोगवर्मिंट ऑफ इंडिया लाच्टी नेशनल प्र नेशनल मेंटल हेल्थ प्रोग्राम एन एम एज पी ठीक है कब किया था 1922 में 1982 में इन्होंने लांच किया था नेशनल मेंटल हेल्थ प्रोग्राम हो के तो यह एस ध्यान रखेंगे आप नेक्सट है कोशन आपकी स्किन पर कोशन नमबर 10 कोशन नमबर आप 10 पढ़ें फिर आउसर बता है भारत में राश्टिय स्वास्ट मिस्टन की सुरुवात कब हुई थी फेन वाजदा नेशनल हैल्थ मिस्टन इस्टार्टर इन इंडिया क्या है राइट आमसर इसका कमेंट करके बता सकते आफसरन डीस का राइट आमसर है 2013-2013 में भारत में राज़्टी है स्वास्त मिस्तन की सुरुवाद 2013 में हुवी थी ओके आफसरन डीस का राइट आमसर माना जाएगा नेक्स्ट है यहाँ पर कोशन नमबर आपकी स्किन पर 11 कोशन नमबर आप 11 पढ़ें फिर आमसर बताएं स्वार भॉमिक टीका करन कारक्रम यू आईपी जी से का जाता है यूनिवर्सल एमराजेशन प्रोग्राम यहां पर मेंसन किया गया कि सुरुवात कब की गए थी फिन वाजदा यूनिवर्सल प्रोग्राम यू आईपी लांजड क्या होगा राइट आमसर इसका कमेंट करें आफसंस इसका राइट आमसर होगा 1982 ठीक है उनिस सो पचासी 1985 में ठीक है यू आईपी यूनिवर्सल एमराजेशन प्रोग्राम यू आईपी जी से कहा जाता है सौर भॉमिक टीका करन कारक् अईपी टीक है उनिस सो पचासी में लांज किया गया था यू आईपी ध्यान रखेंगे यू इनिवर्सल एम्मनाजेशन प्रोग्राम लांज किया गया था उनिस सो पचासी 1985 में ओके नेक्स्ट है कोशन आपकी स्किन पर कोशन नमबर 12 पढ़ें फिर आमसर बताएं रास् बी होगा क्या आफसन बी 2013 2013 को रास्टी बाल स्वास्त कारिकरम ठीक है नेशनल चाइल्ड हेल्ट प्रोग्राम लांच किया गया था 2013 को 2013 को लांच किया गया था ओके तो ये आफ सभी एर ध्यान रखेंगे जितने हैं हमने बताए ये सभी important question से आपके exams के लिए और ये exams के हाल परिशाओं में पूछे गये हैं NHM के ठीक है NHM के exams में पूछे गये जो ESIC के nursing exams होते थे उसमें पूछे गये question लिए गये ठीक है जितने भी data में question लिए गये सभी certified answer है ठीक है आपको ज़्यादा डाउट नहीं करना जो भी point बताएगे वो आपको certified करने के बाद भी बताएगे इसलिए जो भी answer है उन्हें आप याद कर लेना ठीक है जो भी details भी बताएगे उन्हें भी आप याद कर लेंगे जिस परकार के question आपको बताएगे है तो मीड करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर subscribe कर और अपने दोस्तों के साथ भी सेयर करना डेली आपको वीडियो मिलते रहेंगे समय पर मॉर्णिंग या आफ्टरून पर ठीक है और जो लोग हमारे नोट्स पर चेज़ करना चाहते हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में हमारा वाट्सप नमर मेंसन किया जाएगा हमें अपना ना